Good morning students, welcome back. Today's topic is brain gym. Answer these riddles. इन पहेलियों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर कुछ पहेलियाँ दी गई हैं, उनके उत्तर आपको देने हैं। First, which two keys can not open any lock. कौन सी दो चाबियाँ हैं जो किसी ताले को खोल नहीं सकती हैं? तो वो कौन सी टू कीज़ हैं, दो चाबियाँ हैं जो किसी ताले को खोल नहीं सकती हैं? Answer is monkey and donkey. Monkey and donkey वो दो चाबियाँ हैं जो किसी ताले को ओपन नहीं कर सकती हैं। तो आंसर हो गया monkey and donkey. Second, what never ask questions but is often answered. क्या है जो कभी क्वेश्चन नहीं पूछती है लेकिन अक्सर उत्तर देती है? तो वो क्या है जो कभी क्वेश्चन नहीं पूछती है लेकिन वो आंसर देती है? Answer is doorbell. तो डोरबेल जो है वो कभी क्वेश्चन नहीं पूछती है कि कौन आया, वो अक्सर ये बताती है कि कोई आया है। So answer is doorbell. Third, where does Friday come before Thursday? कहाँ फ्राइडे थर्सडे के पहले आता है? So answer is dictionary. तो डिक्शनरी में फ्राइडे थर्सडे के पहले आता है क्योंकि डिक्शनरी में अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में लिखा जाता है, क्योंकि एफ पहले आता है तो एफ से जो वर्ड स्टार्ट होता है उसे पहले लिखा जाता है और टी से जो स्टार्ट होता है, जो वर्ड स्टार्ट होता है उसे बाद में लिखा जाता है। तो इसलिए डिक्शनरी में फ्राइडे पहले आता है और थर्सडे बाद में आता है। तो आंसर हो गया डिक्शनरी। फ्राइडे वो कहाँ पर फ्राइडे थर्सडे के पहले आता है डिक्शनरी। तो आंसर हो गया dictionary. Fourth, what kind of stones are never found in the ocean? किस तरह का स्टोन ओशियन में नहीं पाया जाता, कभी नहीं पाया जाता? तो किस तरह का स्टोन होता है जो ओशियन में कभी नहीं पाया जाता? Answer is dry stone. Answer हो गया dry stone. Fifth, which building has the most stories? किस बिल्डिंग के पास बहुत ज़्यादा स्टोरीज, बहुत ज़्यादा कहानियाँ होती हैं? Answer is library. तो लाइब्रेरी वो जगह होती हैं जहाँ पर बहुत सारी बुक्स होती हैं, कई तरह की बुक्स होती हैं, तो इसलिए यहाँ पर आपको ज़्यादातर स्टोरीज़ मिल जाएंगे। तो इसलिए लाइब्रेरी वो जगह है जहाँ पर बहुत ज़्यादा स्टोरीज़ होती हैं। तो वो कौन सी बिल्डिंग है जहाँ पर ज़्यादा स्टोरीज़ होती हैं? किस बिल्डिंग के पास ज़्यादा स्टोरीज़ होती हैं? Answer is library.
Sixth, what kind of room has no doors और विंडोज़? किस तरह के रूम में, किस तरह के कमरे के पास डोर्स और विंडोज़, दरवाजे और खिड़कियाँ नहीं होती हैं? तो वो कैसा रूम होता है जहाँ पर जिसकी ना तो दरवाजे होते हैं ना ही विंडो होते हैं, ना तो खिड़कियाँ होती हैं। आंसर is mushroom. तो मशरूम वो रूम है जहाँ पर खिड़की और दरवाजे नहीं होते हैं। तो स्टूडेंट्स, आपको होमवर्क में पेज नंबर एट बुक में करना है और इसे लर्न भी करना है। Thank you.